फिल्मेकर करन जोहर के ड्रीम प्रोजेक्ट रंढ भूमी में वरुन धवन मुखे किर्दार में दिखाई देंगे लेकिन फिल्म की फीमे लीट के बारे में अब तक कोई खुलासा नहीं हुआ था सोर्सिस की माने तो रंढ भूमी में वरुन धवन के ओपोसिट जानवी कपूर को कास्ट किया जा सकता है खबरों की माने तो फिल्म के डारेक्टर शेशांग खेतान के दिमाग में इस रोल के लिए आलिया भट और जानवी कपूर का नाम था लेकिन आलिया भट आजकल अपने मौजुदा फिल्म प्रोजेक्ट्स को लेकर काफी बिजी चल रही है इसलिए फिल्म में जानवी कपूर को कास्ट किये जाने की उमीद एफ काफी बढ़ गई है हाला कि अभी तो मेकर्स ने इसकी ओफिशल एनाउंसमेंट नहीं की है आपको बता दें फिल्म धरक से डेब्यू करने के बाद जानवी कपूर करन जोहर की ही अगली मल्टी स्टार फिल्म तक्स में रणवीर सिंग के ओपोजिट न जराएंगी खबरों की माने तो फिल्म रण भूमी साल 2020 में दिवाली की मौके पर रिलीस की जा सकती है